नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, महान आचार्य शुक्रदेव ने ऐसे मूर्ख पुरुषों का वर्णन किया है जो जीवन भर गरीब ही रहते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण होती है एक स्त्री, क्योंकि जो पुरुष किसी स्त्री की प्राप्ति चाहता है उसकी उन्नति भी अधोगति में बदल जाती है। शास्त्रों में स्त्री को धन का नाश करने वाली, पुरुषों की मति भ्रष्ट करने वाली तथा सद्गुणी और बुद्धिमान पुरुष का विनाश करने वाली कहा गया है। जो भी स्त्री के मोह में पड़ जाता है वह स्वयं के विनाश के मार्ग की ओर ही प्रस्थान करता है। मूर्ख पुरुष स्त्री के प्रति अपनी काम पिपासा को प्रेम समझ बैठता है और अपने ही जीवन का अंत कर लेता है। हे मूर्ख, अगर तू यह समझ रहा है कि वह मोहिनी स्त्री तुझसे प्रेम करती है तो तुझसे बड़ा मूर्ख इस संसार में कोई नहीं, क्योंकि मोहिनी स्त्री कभी किसी से प्रेम नहीं करती, वह तो नए नए पुरुषों को चाहती है। जब तक तू उसके स्वार्थ की पूर्ति करेगा तभी तक ही वह तेरी दासी होने का ढोंग करेगी, और जब तू उसके किसी काम का नहीं रहेगा वह तेरे पंख नोच कर तेरे साथ खेल करेगी। स्त्रियों की माया अपरंपार है। स्त्रियां मोह लेती है, घुड़कियां देती है, रमन करती है, विपात करती है, चाले चलती है, झूठ बोलती है, ढोंग रचती है, हंसते के साथ हंसती है, रोते के साथ रोती है, तीक्ष्ण नेत्रों से चोट करती है, विरह का विषाद भी उत्पन्न करती है, और जैसे ही वह किसी पुरुष को अपने वश में देख लेती है तो वह उसे खेल के पक्षी की तरह ग्रहण कर लेती है और उस नीच को अपनी इच्छा के अनुसार नचाती है, उसका सब कुछ छीन कर उसे नष्ट कर देती है। मूर्ख पुरुष मोहिनी स्त्री की प्राप्ति न होने पर दुखी हो जाता है और अपनी जवानी को एक वैश्या की कामाग्नि रूपी प्रचंड ज्वाला में भस्म कर देता है। तब उसे ना तांत्रिक, ना वैद्य और ना ही किसी प्रकार का महायज्ञ भी उसकी रक्षा कर सकते हैं। हे नीच, तुम इस बात को ध्यान में रखना कि कामदेव का प्रभाव अत्यंत कष्टकारक है। दुबले पतले, लूले लंगड़े, गंदगी से भरे हुए, मृत्यु की कगार पर खड़े हुए कुत्ते भी कुतिया के पीछे लगे रहते हैं। इस प्रकार से कामदेव का प्रभाव किसी को नहीं बख्शता। ये बात तू ध्यान में रखना कि एक वैश्या का द्वार दुर्बल और नीच लोगों का स्थान है। वैश्या का द्वार तो चोर, ठग, नीच और नट के थूकने का ठिकाना है। कौन सा कुलीन और विद्वान व्यक्ति उसको चूमना चाहेगा? किंतु हे नीच, तुम किसी दुष्ट स्त्री की प्राप्ति नहीं कर सके तो तुम्हें उस वैश्या का द्वार स्वर्ग की तरह ही प्रतीत हो रहा है। हे मूर्ख, यह कामदेव का ही प्रभाव है। तुम इससे बाहर निकलने का प्रयास करो, नहीं तो तुम्हारा अंत अत्यंत ही भयंकर होगा। तो आज मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ तुम जैसे पुरुषों को किस प्रकार से स्त्रियों से सावधान रहना चाहिए। पहली बात, किसी स्त्री की मदद ना करना। एक बुद्धिमान पुरुष को चाहिए कि वह कभी किसी स्त्री की स्वयं होकर सहायता ना करे। अगर स्त्री स्वयं होकर सहायता मांगने आए तो उसे माता अथवा बहन कहकर ना कह देना चाहिए, अन्यथा जो पुरुष उस स्त्री की मीठी बातों में फंसकर उसकी सहायता करने के लिए चला जाता है और अपना पराक्रम दिखाने लगता है तो वह स्त्री उसका इस्तेमाल करके उसे नष्ट कर देती है। वह स्त्री उस पुरुष को महत्व देने का ढोंग रचती है और जैसे ही अपना काम निकाल लेती है वह उसे लात मारकर किनारा कर देती है।
दूसरी बात, अपमानित होना। किसी भी पुरुष को कभी किसी स्त्री द्वारा अपमानित होना नहीं चाहिए अथवा किसी स्त्री को अपमान करने का कभी मौका देना नहीं चाहिए, क्योंकि दुष्ट स्त्री मूर्ख पुरुषों को मृत्यु के समान कष्ट देने के लिए अपमानित करती है। दुष्ट स्त्री ऐसे पुरुषों का उपयोग करके उन्हें अपमानित कर देती है और उसके साथ नीच की तरह व्यवहार करती है। सबसे बड़ा मूर्ख तो वह पुरुष होता है जो स्त्री द्वारा अपमानित किए जाने पर भी उस कुल्टा को पाने के लिए जब तब करने लगता है, उस कुल्टा के सामने किसी शिशु की भांति रोने लग जाता है। तीसरी बात, स्त्री से सलाह लेना। हे मूर्ख, तुम अगर स्वयं के जीवन का कल्याण चाहते हो तो कभी किसी स्त्री से सलाह मत लेना, नहीं तो वह तेरे सर चढ़कर बैठकर तेरा विनाश ही कर देगी। कभी किसी स्त्री को जीवन में अधिक महत्व ना देना, क्योंकि जो स्त्री की आज्ञा से चलता है उसका विनाश होना तो तय है। जो पति अपनी पत्नी की हाँ में हाँ मिलाता है, उसके कहने पर चलता है, वह स्वयं तो नष्ट ही हो जाता है, साथ ही अपने पूरे कुल को बर्बाद ही कर देता है। तो दोस्तों, ये थी वो तीन बातें जो किसी भी बुद्धिमान पुरुष को किसी स्त्री के निकट जाने से पहले ध्यान में रखनी चाहिए। उम्मीद है ये वीडियो आपके काम आएगी। वीडियो पसंद आए तो Like करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।